आओ झुककर सलाम करें उन्हें जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। खुशनसीब होता है वह खून जो देश के काम आता है। खुशनसीब होता है वह खून जो देश के काम आता है। भारत माता का एक आज एक और वीर सपूत भारत माता की सेवा करते हुए सरहद पर वीर गति को प्राप्त हुआ। दोस्तों, मैं बात करना चाहता हूँ Maharajganj के शहीद श्री चन्द्रबदन शर्मा जी के बारे में। हमारे दोस्त चन्द्रबदन शर्मा जी कश्मीर में चिनाब नदी के तट पर उनकी तैनाती हुई थी और पाकिस्तानी गोलीबारी में उनका आज देहांत हो गया, वह शहीद हो गए। दोस्तों, श्री चन्द्रबदन शर्मा जी Maharajganj जिले के एक होनहार बालक थे और भारतीय सेना में अपनी सेवा दे रहे थे। 2018 में ही उनकी पोस्टिंग हुई थी और अभी उनको फौज में दो साल ही हुए थे। एक बहुत ही होनहार बालक जो Maharajganj जिले की परचम थे फौज में और भारतीय सेना के एक होनहार सिपाही थे। भारत माता की पूरी ईमानदारी, निष्ठा और कर्तव्य के साथ सेवा कर रहे थे। भारतीय फौज उनके ऊपर नाज करती थी और वह Maharajganj की भी एक पहचान बन चुके थे। इतनी कम उम्र, मात्र 18 साल की उम्र में भारतीय सेना में अपनी जगह बनाना कोई बहुत बहुत बड़ी बात होती है, छोटी बात नहीं है। और दो साल तक उन्होंने देश की सेवा किया और आज सरहद पर देश की सेवा करते हुए शहीद हो गए। दोस्तों, हम इनके सम्मान में दो पंक्तियां कहना चाहेंगे कि जब तक जब तुम शहीद हुए, जब तुम शहीद हुए तो न जाने कैसे तुम्हारी माँ सोई होगी। जब तुम शहीद हुए तो न जाने कैसे तुम्हारी माँ सोई होगी। एक बात तो तय है, तुम्हें लगने वाली गोली भी सौ बार रोई होगी। तुम्हें लगने वाली गोली भी सौ बार रही होगी। दोस्तों, आज हमारे बीच में हमारे भाई श्री शहीद चन्द्रबदन शर्मा जी नहीं हैं, लेकिन हम उनके इस बलिदान को, उनके इस त्याग को, देश के लिए दिए गए कुर्बानी को हम सदैव याद रखेंगे। हम कभी नहीं भुला सकते। हम भारतवासी उनके आजीवन ऋणी रहेंगे, क्योंकि उन्होंने हमारी सेवा करते हुए सरहद पर अपनी जान गंवाई है। दोस्तों, हम चैन से सो सकें, इसीलिए तो हमारे शहीद जाकर सरहद पर रात दिन जागते हैं। सरहद पर जाकर रात दिन जागते हैं और हमारे देश को खुशहाल और उन्नत बनाने के लिए, हमारे देश की सुरक्षा के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। उनके इस त्याग और बलिदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। यह देश हमेशा उनका ऋणी रहेगा। हम चन्द्रबदन शर्मा जी के परिवार परिवार से यही आशा रखते हैं कि उनको ईश्वर यह दुख सहने कर सहन सहने की क्षमता दे। भारत माता उनके परिवार में खुशहाली लाए, समृद्धि लाए और दे, देश की उन्नति के लिए ऐसे ही भारत माँ तमाम अपने वीर सपूतों को जन्म दें जो देश की सेवा करते हुए बलिदान हो जाएं, लेकिन कभी पीछे न हटें। ऐसे वीर सपूतों को हम सलाम करते हैं, नमन करते हैं, वंदन करते हैं कि जो जो देश की सेवा करते हुए शहीद हो जाते हैं और कभी पीछे मुड़कर नहीं देखते हैं। एक बार फिर कहना चाहेंगे कि सलाम है उन वीरों को, सलाम है उन वीरों को जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। खुशनसीब होता है वह खून जो देश के काम आता है, खुशनसीब होता है वह खून जो देश के काम आता है। हम पुनः श्री चन्द्रबदन शर्मा की इस शहादत पर विनम्र श्रद्धांजलि देते हैं और यही ईश्वर से आशा रखते हैं कि उनकी आत्मा को शांति प्रदान करें और उनके परिवार को यह अपार दुख सहने की क्षमता उनके अंदर दें, हिम्मत दें, ताकि वह इस दुख से उबर सकें। शहीद चन्द्रबदन शर्मा की शहादत पर हम सत सत नमन करते हैं, उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं। इन्हीं सब बातों के साथ दोस्तों आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत, इनकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय, जय जवान, जय किसान।